नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शोहम भार्दवाज and welcome to the PyGuard channel आज हम देखने जा रहे हैं loops यह है video no.7 in the lecture series introduction to python तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों आज हम सबसे ज़्यादा important loop देखने जा रहे हैं python की जिसका नाम है fall loop तो दोस्तों अभी मैं आपको एक छोटी सी exercise देता हो आप print करोगी 0 से 4 तक तो जितना मैं आपको सखाया है उसके साब से आप यहां तक ही print कर सकते हैं 0 से 4 तक तो इसको print करें देख लेते हैं यह आगे 0 से 4 तक लेकिन अगर मैं आप बोलूँ भाई thousand तक print करो तो आप क्या लखो कि 5,6,7,8 बहुत ज़्यादा हो जाएगा यह तो फिर आप बोलोगे भाई कोई असान तरीका पता हो इसके इसका तरीका असान करने का यह है एक loop यूज कर सकते हैं अब loop होता क्या है एक ही काम आप जिंदगी में बार-बार करते रहते हो सुबह उठते हो और फिर आप खाना खाते हो फिर सो जाते हो और फिर कल यही काम करोगे अगले दिन यही काम करोगे तो आपका काम आपकी जिंदगी पूरी लूप में चल रहे है एक ही काम बार-बार होता रहता है तो लूप क्या होता है कि एक ही चीज को बार-बार करना यह हो गया loop दो जो भी काम आप करोगे for loop में, आपको देखना पड़ेगा कि आप एक indent दो, तभी python को समझ में आएगा कि for loop के अंदर अगर मैं जाओंगा, तो यह वाले काम करने है, तो यहाँ पर काम क्या हो रहा है, यहाँ पर print वाला का काम हो रहा है, और print क्या कर रहे हैं, यहाँ पर एक variable i को print करें, अब देख सकते हो यह variable यहाँ पर लिख रखा है, अब यह i जो variable है, इसमें हमें कुछ तो value देनी पड़ेगे, है ना, तो यह देने का काम कौन करता है, जैसे यहाँ पर i equal to मिर को कुछ तो भी देना पड़ेगा 5, और फिर मैं तभी print कर पाऊंगा i को, यह तो कोई भी नहीं है, तो assign करने का काम कौन करेगा values, वो है यह function, इसका नाम है range function, अब range function में आप देख सकते हो, मैंने कि यहाँ पर number डाल रखा है 5, तो यह range function में अगर मैं 5 डालता हो, तो आप इसको simple तरीके से ऐसे सोच सकते हो, कि यहाँ पर वो 0, फिर 1, फिर 2, फिर 3, फि और, तो 5-1 तक values देता रहेगा i को, कैसे देगा वो, तो ऐसे देगा, पहले i की value 0 हो जाएगी, तो यहाँ पर देखो i की value 0 देगा यहाँ, फिर वो i को print कर देगा, तो यहाँ पर 0 प्रिंट होगा, फिर क्या करेगा, एक value बढ़ा देगा, i की value 0 से 1 हो जाएगी, फिर बा i की value बार क्या करेगा, i की value 2 कर देगा, फिर print कर देगा, कब तक, last में आप देख सकते हो, i की value 4 होती है, फिर i print हो जाता है, फिर यह बोलता है कि भाई, मैंना 5-1 तकी value दूँगा इसको, और फिर इसलिए यहाँ पर, जैसी 5 दिखता है हमें, यह बाहर आ जाते हैं, खतम हो जाता है, तो वैस अब आपने जब देख लिया कि follow work कैसे कर सकती है, तो अब इसको हम run करते है, sublime text में run करने के लिए आप प्रेस कर सकते हो, control B, तो चले चला कर देखते है, तो आप देख सकते हैं आपर, कि 0-4 तक print हो गया, तो इसलिए आप सोचे हो गया, कि पाई आज मैं आपको जब loops बताओंगा, तो एकदम धंक से समयना चाहिए, तो ठीक है, हमने अब 0 से तो print करना start कर दिया, माल लो मेरे को 5 से ही start करना है, और मेरे को माल लो कोई number है, 50 तक मेरे को print करना है, तो इसका syntax क्या होगा, आप पूछो कि मैं से, ठीक है, मैंने बोला, ठीक है, लेकर आप बोलोगे, भाई, हम कहां तक जाते हैं, हम n-1 तक जाते हैं, जैसे वहाँ पे 5 लिखा था, तो 4 तक print किया था, तो अगर मैं आप 50 लिखोंगा, तो कहां तक print करेगा, 49 तक, तो अगर मैं चाहता हो कि वो 50 तक print करे, तो मैं क्या लिखना पढ़ागा, आप लि यह गया, और इसने print कर दिया, 50 तक, simple, तो दोस्तो, for loop के एक और important चीज हम देखने जा रहे हैं, तो उसके लिए एक छोटा सा example लेते हैं, मालो मेरे को odd numbers print करने है, 1 से 50 तक, तो उसका syntax तो यह होगा, लेकिन यह क्या print करेगा, यह करेगा, 1, फिर 2, 3, 4, लेकिन मेरे को क्या पाज 1 है, तो 1 में मैं कितना add करूँगा, कि 3 आएगा, तो मैं 1 में 1 प्लस 2 करूँगा, है ना, फिर 3 में मैं क्या add करूँगा, 2 add करूँगा, तो पहले क्या काम हो रहा था, कि एक-एक add हो रहा था, और फिर वो एक-एक next-next number print कर रहा था, लेकिन अब मेरे को 2-2 आगे ज skip करने, ठीक है, तो अब यहाँ पर simple example मैं आप 1 से 10 का ले लेता हूँ, तो 10 तक जाने के लिए मैं कहा तक जाओँगा, 11 तक, 11 क्या बोलता है, कि भाई, तू 10 तक जा, जैसे महाँ पर 5 क्या बोला था, तू 4 तक जा, तो इसलिए यहाँ पर 11 ले रहा हूँगा, और यहाँ पर बताता हूँ कि कितने skip करने पर को, तो चलो इसको run करके देखते हैं, तो अब देख सकते हैं, कि 1 के बाद 2 skip किया 3 गया, फिर 2 skip किया 5, and so on, तो दोस्तों, लास्ट चीज जो आज हम देखने वाले हैं, वो है for loop को reverse में कैसे चला रहा है, तो एक छोटा से example ले दे, कोई भी space movie में आपने countdown देखा होगा reverse में, 10, 9, 8, 7, वो 0 तक चलते हैं, तो यही same काम हम अगए अगर for loop से करना है, तो जितना मैंने आपको सिखा है, उसके हिसाब से सोचते हैं, तो यह जो range function होता है, आप हमेशा दिखते थे कि starting में हमें जिस value से start करना है, वो लिखते हैं, तो मालो मेरे को 6 तक अगर मेरे को print करना है, 0 से लेकर, तो मैं लिखता range 0 से 6, नहीं, मैं लिखता 0 से 7, ठीक है, तो अगर मेरे को 10 से print कराना है, reverse में, और मेरे को 0 तक print कराना है, तो मैं कहां तक जाओंगा, मैं यहां तक जाओंगा, minus 1 तक, है ना, क्योंकि 0 पे मेरे को end कर दे तो यहाँ पर लिख दो minus 1 और फिर अब step की बारी आती है वहाँ पर हम 0 में 1 करते थे फिर 1 में 1 करते थे 2 जाता था तो यहाँ पर आप क्या करोगे यहाँ पर हम 10 से 9 पर जा रहे और 9 से 8 पर जा रहे तो अब देख सकते हो एक-1 minus हो रहे हैं तो यहाँ पर आप क्या आए तो चलिए इसको सेव करते हैं और रन करते हैं अब आप देख सकते हैं आपे कि प्रिंट हो गया 10 से 0 तक तक तो दोस्तों आज के लिए इतना ही थैंक यू और मिलते हैं अगली बात झाल प्रिंट हैं झाल